यदि आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना चाहते हो तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे देखेंगे कि ये सबसे पहले मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। यदि आपको अपने अकाउंट का पासवर्ड पता है तो आप लोग कैसे चेंज कर सकते हो, और यदि आप लोग अपने अकाउंट का पासवर्ड भूल चुके हो और आपके मोबाइल में वो अकाउंट लॉगिन भी नहीं है तो आप लोग पासवर्ड को कैसे फॉरगेट करेंगे। सबसे पहले तो मान लीजिए आपके फ़ोन में आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन है और लॉगिन होने के बाद आप लोग कैसे चेंज करेंगे, पहली चीज़ तो ये। और दूसरा, आपके मोबाइल में आपका अकाउंट लॉगिन है ही नहीं और आप लोग पासवर्ड को यहाँ से चेंज करना चाहते हो, पासवर्ड भूल चुके हो, तो चलिए जानते हैं आप लोग पासवर्ड को कैसे चेंज करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों के फ़ोन में यदि आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन है तो आप लोग कैसे चेंज करेंगे, चलिए उससे मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आप क्या करना, फेसबुक को ओपन करना, ऊपर मिलेगा थ्री लाइन, आप लोग इस पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से ऊपर मिलेगा सेटिंग का आइकन, आप लोग इस पर क्लिक करेंगे। नहीं तो नीचे भी मिल जाएगा, यहाँ पे ये मैं आपको दिखाऊँ सेटिंग एंड प्राइवेसी पे, आप लोग इस पर क्लिक करके सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा यहाँ पे अकाउंट सेंटर, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपने अकाउंट को सेलेक्ट करना है। अकाउंट सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पे आपको अपने फेसबुक का जो अभी करंट पासवर्ड है उसे डालना है और जिस पासवर्ड को सेट करना चाहते हो उस पासवर्ड को यहाँ इन दोनों जगह पे एक ही रहने देना है और नीचे चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। लेकिन दिक्कत क्या होती है कि मान लीजिए आपको आपका पासवर्ड पता ही नहीं है तो आप लोग कैसे फॉरगेट कर सकते हो, कैसे न्यू पासवर्ड को सेट कर सकते हो। तो इसके लिए आपको यहाँ नीचे मिलता है फॉरगेट your password का, तो आप लोग इस पर क्लिक करके अपने अकाउंट का पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हो। यहाँ पे आपके नंबर पे या तो ईमेल आईडी पे यहाँ पे देखिए ओटीपी जाएगा, यहाँ पे देखिए कह रहा है कि we send to इतना, मतलब जो ईमेल आईडी है इस पे एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो ओटीपी डालने के बाद यहाँ से पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हो। लेकिन मान लीजिए आपके मोबाइल में आपका अकाउंट लॉगिन है ही नहीं और आपको पासवर्ड भी पता नहीं है, तो आप लोग कैसे अपने अकाउंट का पासवर्ड को फॉरगेट करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इस अकाउंट को यहाँ से लॉग आउट कर देता हूँ और लॉग आउट करने के बाद चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग कैसे यहाँ से अपने पासवर्ड को फॉरगेट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए पासवर्ड फॉरगेट करने के लिए यदि आपका अकाउंट लॉगिन नहीं है तो आपको लॉगिन करने के लिए कहा जाता है, तो सिंपल नीचे मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो अकाउंट आता है तो आपका अकाउंट या ना हो तो सिंपल यहाँ से आपको बैक कर लेना है। आप यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर देना है, यदि आपके मोबाइल नंबर फेसबुक में लिंक होगा तो मोबाइल नंबर दे सकते हो, नहीं तो आप लोग ईमेल आईडी से करना चाहते हो फॉरगेट, तो नीचे मिलेगा सर्च बाय ईमेल इंस्टेड, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे ईमेल आईडी ईमेल आईडी देने के बाद सिंपल मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूं और जैसे कि मैंने कहा कि यदि आप लोग यहां से ओटीपी।
से करना, मोबाइल नंबर से करना चाहते हो तो मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ से फॉरगेट करेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये अकाउंट आ चुका है तो मैं सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से मेरे ईमेल आईडी पे ओटीपी आता है, कंफर्मेशन कोड, उस कोड को यहाँ पे डालना होता है। कंफर्मेशन कोड डालने के बाद नीचे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको न्यू पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे देखिए न्यू पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन आ चुका है। तो आपको यहाँ पे कम से कम छः डिजिट का पासवर्ड को रखना होगा और पासवर्ड रखने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो आपका पासवर्ड यहाँ पे सेव हो जाएगा। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे देखिए एक और ऑप्शन मिलता है नीचे, log out of other devices. इसका मतलब क्या होता है कि यदि मान लीजिए आपके अकाउंट को किसी और मोबाइल में लॉगिन किया गया था और उसमें यदि आप लोग चाहते हो कि आपका अकाउंट लॉगिन ना रहे, वहाँ से लॉग आउट हो जाए, तो आप लोग इसे यहाँ पे टिक रहने देना और कंटिन्यू पे क्लिक करना। मैं लॉग आउट नहीं कर रहा हूँ, बस यहाँ से न्यू पासवर्ड को मैंने यहाँ पे डाल दिया और सिंपल मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए मेरे अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पे चेंज हो चुका है। और इस प्रकार से आप लोग फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज कर सकते हो। और यदि कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप लोग यहाँ नीचे कमेंट कर सकते हो। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।